प्यारे बच्चों, झारखंड अधिविद्य परिषद द्वारा क्लास इलेवेंथ विषय संस्कृत का एग्जाम अर्धवार्षिक SA-1 परीक्षा ले लिया गया है। आप लोगों ने कितना सही किया इस वीडियो से मिलान कर लीजिए। संस्कृत के बच्चे जो एग्ज़ाम लिख चुके हैं और जो विद्यालय में एग्ज़ाम जिन लोग का नहीं हुआ, उन सभी बच्चों के लिए है कि ये क्वेश्चन फाइनल परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप इसको कॉपी में ज़रूर नोट कर लें। इस वीडियो को बनाने में सबसे बड़ा योगदान प्लस टू पीजीटी शिक्षक संस्कृत के सबिता मैडम का बहुत बहुत धन्यवाद, जिन्होंने सभी का आंसर बता दिया है मुझे और मैं आप लोगों को यह वीडियो बना रहा हूं। तो सबसे पहले क्वेश्चन जो आपका आया था वो था संगच्छत्वम मंत्र किस वेद से संकलित है, मतलब संगच्छत्वम इति मंत्रा कस्मात् वेदांत संकलिता, मतलब किस वेद से संकलित है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऋग्वेद, मतलब ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। दूसरा क्वेश्चन जो है अस, अस्माकम आकुति की दृश्य अस्यात्, तो इसका मतलब है हमारी ध्वनि कैसी होगी, तो हमारी ध्वनि जो है वो होनी चाहिए समानी, तो यहाँ दूसरा का आपका डी हो जाएगा बच्चों। तीसरा है वा इति शब्दस्य का अर्था, कहने का मतलब है आप शब्द का क्या अर्थ है, मतलब आप शब्द का वा मतलब आप, आप शब्द का क्या अर्थ है, तो इसका करेक्ट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए युष्माकम। चौथा नंबर है मे किम शिव संकल्पम अस्तु, मतलब मेरा शिव संकल्प क्या है, तो मेरा शिव संकल्प जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा मना, सी ऑप्शन आपका चौथा का सी करेक्ट है। पांचवा है कविषु आदि कवि का कथ्यते, मतलब कवियों में प्रथम कवि किसे कहा जाता है, तो यहाँ ऑप्शन आपका दिया हुआ है वाल्मीकि, कालिदास, तुलसीदास, वेदव्यास, तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन वाल्मीकि। छठा नंबर आपका क्वेश्चन है बच्चों। अच्छा, फिर आगे है निर्देश, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़े और उसके आधार पर प्रश्नों का उत्तर चुने। यहाँ पर जो आप गद्यांश देख रहे हैं वो कह रहा है बोधिसत्वा किम किस्मंची नातिमहति, कहने मतलब है बोधिसत्व एक झील में मछलियों का स्वामी बन गया जो बहुत बड़ी नहीं थी और जिसका पानी कमल के फूलों और अन्य फूलों से सुशोभित था और जिसका पानी हंसों, चक्र वाकों और अन्य फूलों से सुशोभित था। अन्य कई जन्मों में दूसरों की भलाई करने के अभ्यास के कारण वहाँ का व्यक्ति भी दूसरों के कल्याण और सुख की प्राप्ति में लग गया। अपने बच्चों के प्रति अपने स्नेह के कारण, जैसे कि वे अपने प्रियजन हो, मछली महर्षि ने मछलियों को दान देकर शब्दों से उन्हें प्रसन्न करके आदि बहुत दयालुता दिखाई। अब इस पर आपका सवाल है छठा नंबर, बोधिसत्व कस्मिन मत्स्याधिपति बभू, मतलब बोधिसत्व किस मछली का स्वामी बन गया। तो यहाँ पर छठा का आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सरिसम, मतलब बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। सातवां नंबर कहता है दूसरों की भलाई के लिए खुशी की खोज में कौन सा लगा हुआ है, कौन लगा हुआ है। तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बोधिसत्व, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आठवां नंबर है, कहता है महान संत ने अपनी दानशीलता, मधुर वाणी तथा अन्य आदेशों से किस पर दया की। तो किस पर दया की, तो यहाँ पर आठवां का जो आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन, मीना नाम, मतलब मीना नाम मतलब मछलियों पर। नौवां नंबर है आपका क्वेश्चन, कहानी में वर्णित जन्म में कौन बोधिसत्व बना। तो कहानी में वर्णित कौन बोधिसत्व बना, तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, मत्स्याधिपति। दसवां नंबर है जातक मालाया लेखा का, मतलब जातक माला के लेखक कौन है। तो इसका जातक माला के आपका जो लेखक है वो है आर्य सूरा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ग्यारह नंबर है आपका अभिमान महानों का धन है। अभिमान जो है महानों का धन है, पाठ किस पाठ से संकलित है। तो ये जो है आपका वो महाभारत भारत से संकलित है। ग्यारह का आपका बी हो जाएगा। बारह है जो ज्योतिषियों का प्रकाश किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है नेत्रम को, आंख को। तेरह नंबर है आपका पृथ्वी सुक्तम किस वेद में मिलता है, तो ये मिलता है आपका अथर्ववेद में। तो तेरह का आपका सी हो जाएगा अथर्ववेदे। चौदह नंबर है वेदा कति संति, मतलब वेद कितने हैं? तो हम लोग सभी जानते हैं वेद है सो चार है, तो यहाँ होगा चत्वारा। पंद्रह नंबर है महाभारतम अस्य ग्रंथस्य रचयिता का, मतलब महाभारत पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसमें बोलने का तो जरूरत है नहीं, वेद व्यास है। सोलह नंबर कहता है रामोसु वाक वाक्यांश में कौन सी विभक्ति है और कौन सी क्रिया है? मतलब यहाँ रामेशु जो लिखा हुआ उसमें आपको विभक्ति और किम वचनम, किम वचनम को आपको खोजना है, तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर हो जाएगा सप्तमी और बहुवचनम। सप्तमी विभक्ति है और बहुवचन है। सत्रह नंबर है निम्नलिखित में से किस अक्षर का उच्चारण होठों से किया जाता है? तो होठ से कौन का उच्चारण होता है? तो आपका होता है ब। तो यहाँ डी ऑप्शन सत्रह का डी हो जाएगा। अठारह नंबर है बालका इति शब्दस्य पश्चिमी एक वचने रूपम भवति। तो यहाँ पर बच्चा शब्द का पांचवा एक वचन रूप क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा बी ऑप्शन बालकात। उन्नीस नंबर कहता है लतायो वाक्य में कौन सी विभक्ति है और कौन सी क्रिया है? तो यहाँ विभक्ति और आपको क्रिया जानना है, तो यहाँ हो जाएगा आपका चतुर्थी एक वचनम, सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। बीस नंबर है भूक्रिया का अव्यक्त लकार मध्य पुल्लिंग बहुवचन रूप है, मतलब भू धातु का लट लकार मध्यम पुरुष बहुवचन रूपम भवति क्या होगा? तो इसका हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर भवता। भवता मतलब A option, sorry A option कह रहे हैं, डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा भवत। इक्कीस नंबर है भविष्यत काल अर्थ का लकारा भवसी, मतलब इसमें कौन सा लकार है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा लिरिट लकार है, इक्कीस का आपका बी हो जाएगा। फिर है निर्देश अधोलिखितान रेखांकित पदनाम उचित विभक्ति चुनो, तो मतलब जो अंडरलाइन किया है उसका उचित पद को आपको चुनना है। तो यहाँ बाईस नंबर जो कहता है वो कह रहा है बगीचे में बहुत सारे फूल हैं, तो यहाँ पर कौन सा इसमें है सही वचन आपको चुनना है प्रथमा।
बाईस का ए हो जाएगा। तेईस नंबर है आपका सरसी मत्स्याधिपति बभू, तो इसमें कौन विभक्ति है? तो इसमें आपका है ए ऑप्शन हो जाएगा सप्तमी विभक्ति है। अंडरलाइन वाला में जानना है तो इसमें सप्तमी विभक्ति है। फिर यहाँ पर अंडरलाइन में आपका पुस्तकम, तो इसमें कौन सी विभक्ति है? तो इसमें डी हो जाएगा द्वितीय विभक्ति है। अगला है आपका उचित विभक्ति के साथ पद चुनकर वाक्य पूरा करें। खाली स्थान कक्षाम चत्वारिस्तम छात्रा संति, तो इसमें सही शब्द जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी ऑप्शन अश्याम, अश्याम। छब्बीस नंबर का आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा मृगया खाली स्थान सहचरति, तो यहाँ हो जाएगा आपका डी ऑप्शन हो जाएगा मृगो। सत्ताईस नंबर का आपका करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा आपका ए ऑप्शन गुरुनाम। अट्ठाईस नंबर का सही आंसर आपका हो जाएगा बी ऑप्शन शाह। उनतीस का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ह का उच्चारण स्थान क्या होगा? तो ह का उच्चारण स्थान जो है वो बी हो जाएगा कंठा, कंठ से। तीस नंबर है स स स वर्णेषु का वर्णम तालव्य अस्ति, कहने मतलब है कौन सा अक्षर एक स्वर है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा बी ऑप्शन, ये वाला सा। इकतीस नंबर है अनुनास अनुनासिका वर्णा का, तो अनुनासिका वर्णा क्या हो जाएगा? तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इकतीस का सी ना। बत्तीस नंबर है खाली स्थान वर्णस्य उच्चारण स्थान दंतोष्ठा भवति, मतलब दांत और ओठ से कौन सी का उच्चारण होता है? तो होता है वा का। डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद फिर आगे है कि रेखांकित संधि कृत्वा उचित पदेन रिक्त स्थान, मतलब ये है जो अंडरलाइन किया हुआ है उसको संधि करना है आपको। तो संधि इसका क्या हो जाएगा तैंतीस नंबर का, तो तैंतीस नंबर का करेक्ट संधि इतः प्लस ततः का हो जाएगा इत तत, इस्त ततः, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चौंतीस का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पुरुषोत्तमा, पुरुष प्लस उत्तमा तो पुरुषोत्तमा, सी ऑप्शन करेक्ट है। पैंतीस नंबर है सहसा प्लस एव, तो इसका सही आंसर हो जाएगा स शैव। अगला है कीर्ति क्रियापदस्य अनुवंती क्रियाताम बी। सैंतीस नंबर है वृक्षा शुद्ध वायु, तो इसका सैंतीस का आपका हो जाएगा डी। अड़तीस नंबर है, अड़तीस का आपका हो जाएगा आवम देसा, तो यहाँ हो जाएगा रक्षावा सी। उनचालीस हो जाएगा, उनचालीस का आपका हो जाएगा वानरा वृक्षेषु कूदयन्ति, मतलब बंदर वृक्ष पर कूदते हैं। खाली स्थान वृक्षेषु कूदते मतलब पेड़ों पर कूदते हैं, तो कौन कूदते हैं? बंदर। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है, इंद्र किसके राजा थे? मतलब सकरा केसा राजा आसित, तो ये थे आपके राजा देवानाम। ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो बच्चों ये थे आपके इलेवेंथ क्लास संस्कृत का SA-1 का Answer Key। आशा करते हैं आप लोग का एग्जाम अच्छा गया होगा। कितना स्कोर हुआ आंसर मिला के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमो नमः।